प्यारे मित्रों, राम राम। मैं आचार्य Ved Prakash, Sanjeevani Naturopathy Ayurvedic Centre, Gohana, Haryana. इस नवरात्रि के पावन पर्व पर आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी स्वस्थ रहें, धर्मवान बनें। प्राणायाम सुमिरन से पहले हम गायत्री महामंत्र बोलेंगे। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। उस प्राण स्वरूप, दुखनाशक, सुख स्वरूप, श्रेष्ठ, तेजस्वी, पापनाशक, देव स्वरूप परमात्मा को हम अपनी अंतरात्मा में धारण करें। वह परमात्मा हमारी बुद्धि को सन्मार्ग पर प्रेरित करे। ओम शांति। प्राणायाम सुमिरन एवं नाद योग प्राणायाम का ही अंतिम चरण है। प्राणायाम सुमिरन बहुत ही पावरफुल, शक्तिशाली शक्ति है, ऊर्जा है। जब हम प्राणायाम का अभ्यास करते हैं उसके बाद ही हम प्राणायाम सुमिरन में जा सकते हैं, गहरे जा सकते हैं और ओमकार के रहस्य को जान सकते हैं। बिना ओमकार को जाने प्राणायाम ऐसे ही है जैसे दूल्हे बिन बारात। तो हम समझ लें प्राणायाम सुमिरन के बारे में। प्राणायाम सुमिरन आराम से सुखपूर्वक बैठ जाएं, लंबी और गहरी सांस लें, ज्ञान मुद्रा बना लें। अब सांस लें तो लेते ही चले जाएं, निकालने की जल्दी ना करें। निकालें तो निकालते ही चले जाएं, लेने की जल्दी ना करें। लंबा और गहरा सांस। ओमकार को जान के ही कोई प्राणायाम का असली गुरु बनता है। तो सांस लें, लेते ही चले जाएं, निकालने की जल्दी ना करें। निकालें तो निकालते ही चले जाएं, लेने की जल्दी ना करें।
ओमकार को ना जानने के कारण ही इस पूरी दुनिया में आध्यात्मिक रूप से आंख होते हुए लोग अंधे हैं, कान होते हुए लोग बहरे हैं। आंख से प्रकाश नहीं दिखाई दे रहा भीतर का, कान से नाद सुनाई ने नहीं दे रहा अनहत नाद। एक गूंजता हुआ पूरे विश्व में एक नाद है, वो नहीं सुनाई दे रहा। सांस की डोरी पकड़ते पकड़ते हम उस रहस्य को जान सकते। लंबी और गहरी सांस। महर्षि पतंजलि ने इसे तस्वाच का प्रणव कहा है। उस ध्वनि का प्रतीक है प्रणव, जो शाश्वत ध्वनि पूरे ब्रह्मांड में समाई हुई है। बाहर और भीतर चारों तरफ वही है। पृथ्वियां बदलती हैं लेकिन ये ध्वनि नहीं बदलती। नासा के वैज्ञानिकों ने अनुभव किया इस ध्वनि को सूर्य के पास, सूर्य की किरणों के आसपास इस धुनाई, ध्वनि को सुनाई दिया। सनातन धर्म में ओम को ईश्वर कहा है। जैन धर्म में इसे नमोकार मंत्र कहा है। यहूदियों ने इसे आमीन कहा है। ईसाइयों ने इसे वर्ड कहा है। भगवान बुद्ध ने इसे आनापान सती कहा है। गुरु ग्रंथ साहब में, गुरु ग्रंथ साहब में गुरु नानक देव ने इसे एक ओमकार सतनाम कहा है। बहत्तर घंटे समाधि में, जल समाधि लेने के बाद उनसे लोगों ने पूछा क्या पाया, तो बोले एक ओमकार सतनाम, यही ईश्वर है, मैंने वो पा लिया। राजस्थान के संत दरिया साहब कहते हैं, जात हमारी ब्रह्म है, माता पिता हैं राम, ग्रह हमारा शून्य में, अनहत में विश्राम। संत कबीर, असाधारण संत, ने जब ये चाबी अपने शिष्य धर्मदास को दी तो कहा, धर्मदास तो लाख दुआई, सार बात बाहर ना जाए। शब्द सुरत और निरत में कहबे को है तीन, निरत लौट सुरती ही मिली, सुरत शब्द में लीन।
संतों के सरताज स्वामी सत्यानंद जी ने अमृतवाणी में कहा है, आंख मूंद के सुनिए सितार, राम नाम मधुर झनकार। एक गूंज गूंज रही है, उसको फील करो। पूरे संसार में सभी धर्मों ने इसको स्वीकार किया है, किसी का लड़ाई झगड़ा नहीं ओम के बारे में। एक नाद रूप में राम या ओम गूंज रहा है पूरे आकाश में, चारों तरफ। गुरु इसकी चाबी देता है, लेकिन तभी चाबी देगा जब पात्र समझेगा। पर निंदा पर चर्चा से बचने वाले को ही इस चाबी देगा। क्योंकि ध्यान गीता कहती है, है कौन सही है कौन गलत, क्या रखा है इस नादानी में, कौड़ी की चिंता करने में हीरा बह जाता पानी में। जब भी सिकवा शिकायत है, जानना तुम्ही खलनायक हो। प्रेमम शरणम गच्छामि, रामम शरणम गच्छामि, योगम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि। सदगुरु कहते हैं, लगता होगा ये बहुत बार, कुछ लोग नहीं सुनते तुमको, घायल हो जाता अहंकार, दुख पागल कर देता मन को। मत कथा गढ़ो मत चिल्लाओ, नूतन अनुरोध किए जाओ। अनुरोधम शरणम गच्छामि, रामम शरणम गच्छामि। ओमकार के पास चले जाना स्वर्ग है, ओमकार से दूर चले जाना नरक है। अहंकार और ओमकार एक साथ नहीं रह सकते। अहंकार हटा, ओमकार आ गया। इस नाद योग को समझने के लिए जरूरी है हम ईर्ष्या द्वेष से दूर हो जाएं। राजा हो या रंक, अगर हमने अकारण किसी की बुराइयां की तो उसके पाप हमारे ऊपर आ जाते। ये हम नहीं कह रहे, संत स्वामी राम सुखदास जी ने कल्याण पत्रिका में स्पष्ट कह दिया है। इसलिए हमें बचना है। राजा हरिश्चंद्र नहीं मिल सकते अब। अब एक ही उपाय रह गया है, कम बुरा और अधिक बुरे को चुन लो। कम बुरा है उसे चुन लो, तभी हमारा भला भला होगा। कहीं भी हो सकता है, कार्य स्थल हो सकता है, समाज में जहां रह रहे हैं वहां हो सकता है। तभी हम उस नाद को समझ सकेंगे, तभी आपको गुरु चाबी देगा इसकी।
आप लोग ने मेरी बातों को बड़े ध्यान से, प्रेम से सुना, इसके लिए हम आपके अनुग्रहित हैं। आप सबके भीतर बैठे परमात्मा को हमारा प्रणाम स्वीकार हो। भले बने, भला करें, सभी का मंगल करें, आपका भी मंगल होगा। विश्व के समस्त वरिष्ठ आचार्यों के चरणों में नमन, जो तीन तीन घंटे अधिष्ठान की बैठक करके इस नाद को सुनते हैं और प्रकाश को शून्यागार में बैठकर अनुभव करते हैं, बिना कोई दीपक के, बिना किसी सूर्य की ऊर्जा के, अनंत सूर्य जैसा प्रकाश अनुभव करते हैं। उन सब के चरणों में नमन, जिन्होंने इस विद्या को गुरु शिष्य परंपरा संभाल कर रखा। ये विद्या खोई ही विद्या फिर से भारत में जागी है, फिर से डंका बचा है, और ये विद्या अब धीरे से पूरे विश्व में फैलेगी। फिर से भारत विश्व गुरु बनेगा। पहले भी गुरुओं का गुरु था, हमेशा रहेगा। ओम शांति। राम राम।